फ्रेंड्स, जैसे कि आपको पता है, हम बात कर रहे हैं अबॉर्शंस के बारे बारे में, तो उसकी दो वीडियो हम पहले डाल चुके हैं और आज हम बात कर रहे हैं कि एबॉर्शन कितनी तरह के होते हैं और कैसे कैसे होते हैं और उनके लिए कब आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए। तो अबॉर्शन हो जाना आ, कई बार ऐसा होता है कि महिलाओं को पता भी नहीं चलता और कई बार कंडीशन ऐसी होती है कि आपको करवाना पड़ता है। तो आज हम बात कर रहे हैं कितने तरह के अबॉर्शन होते हैं। आ, तो फिर चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। और अगर आपको वीडियो की जानकारी पसंद आती है तो आप वीडियो को लाइक कीजिए, आपका कोई सवाल है तो आप कमेंट्स कीजिए, शेयर कीजिए और महिलाओं के साथ में, ताकि उनको भी इसकी जानकारी मिल सके। चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, ये है आज का product beautiful soft pure organza embroidered sari और ये आपको इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। बहुत ही सुंदर है, एम्ब्रॉयडर्ड है। इसके साथ में आपको सेटिन का सिल्क का ब्लाउज़ मिलता है और बॉर्डर पर आपको वर्क मिलता है जो कि जरी का बना हुआ है। तो अगर आप इसको लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक कीजिए। इसकी प्राइस है वन टू फाइव ज़ीरो, साथ ही आपको लगेगी शिपिंग। तो आप इसको एक बार ज़रूर से चेक करें और इसके बारे में ज़्यादा जानकारी लें।
Hello friends, welcome back to my channel women's health talk. यहाँ पर हम बात करते हैं वुमेन्स के हेल्थ से रिलेटेड टॉपिक्स पर और आज हम बात कर रहे हैं अबॉर्शन कितनी तरह के होते हैं। हाँ, कॉमनली हम महिलाएं अबॉर्शन ही बोलते हैं और ये कितनी तरह के होते हैं कई बार तो ये अक्सर महिलाओं को पता ही नहीं होता है। हम केवल उन्हीं को जानते हैं जो कि दूसरे ट्राइमेस्टर या थर्ड ट्राइमेस्टर में अबॉर्शन होते हैं और जिनके सिम्टम आपको दिखाई देते हैं। पर ऐसा नहीं है, अबॉर्शन कई बार ऐसा भी हो जाता है जिसका आपको पता ही नहीं चलता। तो आज हम उन्हीं पर बात कर रहे हैं। तो चलिए देख लेते हैं कि अबॉर्शन कितनी तरह के होते हैं।
सबसे पहले हम बात
बात कर लेते हैं मिस्ड अबॉर्शन के बारे में। तो ये वो अबॉर्शन होता है जिसके बारे में आपको पता ही नहीं चलता, क्योंकि ये अबॉर्शन आपको हो जाता है और आपका पीरियड भी आ जाता है और उसके साथ में आपका जो भ्रूण है वो निकल जाता है। इसमें ना तो आपको ब्लीडिंग होती है ना ही पेट दर्द होता है। दूसरी तरफ जो अबॉर्शन है वो अपने आप हो जाता है क्योंकि इसमें ब्लीडिंग या पेट दर्द नहीं होता है, तो भ्रूण के विकास का पता नहीं चलता है। और अगर आपको इसका पता नहीं चलता है तो फिर आपको अल्ट्रासाउंड कराना पड़ता है, जिसमें कि पता चलता है कि आपका एबॉर्शन हो गया है। दूसरी तरह का जो होता है इनकम्प्लीट अबॉर्शन।
कहते हैं इन
तो इनकम्प्लीट अबॉर्शन में क्या होता है, आपको पेट में दर्द होता है और ब्लीडिंग शुरू हो जाती है, जिसमें कि भ्रूण का कुछ भाग बाहर में निकल जाता है और ये पूरी तरीके से नहीं हो पाता। और इसको पूरी तरीके से साफ करने के लिए, अबॉर्शन करने के लिए अल्ट्रासाउंड में देखना पड़ता है कि इसका कुछ भाग है जो आपके गर्भाशय में रह गया है और आपको इसको निकलवाना पड़ता है।
ये आपको मेडिसिन से भी निकाला जा सकता है या फिर आपको डीएनसी भी की जा सकती है। नेक्स्ट होता है पूर्ण गर्भपात। इसमें कंप्लीट एबॉर्शन आप इसे कहते हैं और इसमें आपका पूरा बहुत ज़्यादा तेज़ होता है दर्द और बहुत ही हैवी ब्लीडिंग होती है और जो आपका गर्भाशय से आपका बच्चा पूरी तरीके से बाहर निकल जाता है। इसके अलावा नेक्स्ट एबॉर्शन, तो इसमें जो आपका एबॉर्शन होता है वो आपके बच्चेदानी का मुंह खुल जाता है और एबॉर्शन हो जाता है, जिसमें कि आपको पेट दर्द के साथ साथ में ऐंठन होता है।
इन होता है।
नेक्स्ट होता है सेप्टिक अबॉर्शन, जो कि किसी तरह का इन्फेक्शन आपके गर्भाशय में हो जाता है और इसके कारण से अबॉर्शन अपने आप हो जाता है। तो ये सभी इतनी तरह के अबॉर्शन होते हैं जिन्हें हम कॉमनली अबॉर्शन कहते हैं और इसमें से कई बार आपको पता नहीं चलता है और कई बार आपको पता चलता है तो आप ट्रीटमेंट नहीं लेते हैं, जिसके कारण से आगे जाके प्रॉब्लम हो सकती है। तो अगर आपको इनमें से किसी भी तरह का कोई भी सिम्टम आता है, आपको ऐसा लगता है कि आपका एबॉर्शन हुआ है, तो आपको तुरंत गायनिक से मिलना है, अल्ट्रासाउंड कराना है, चेकअप कराना है, ताकि आपको गर्भाशय में किसी भी तरह का कोई इन्फेक्शन ना हो, उसके कोई शेष बचे हुए टुकड़े ना हो, उनको सफाई कराना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। इसके बाद आप दोबारा से प्रेगनेंसी प्लान कर सकते हैं। तो ये होते हैं अबॉर्शन के टाइप। तो I hope आपको छोटी सी जानकारी पसंद आई होगी। जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना।